लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे उसी क्लाजविट्ज़ वाले चैप्टर का अगला भाग। उसमें पढ़ेंगे आज हम लोग युद्ध और राजनीति पर क्लाजविट्ज के विचार। ठीक है, क्लाजविट्ज ने युद्ध और राजनीति पर अपने क्या विचार व्यक्त किया है। वैसे भी क्लाजविट्ज का मानना था कि युद्ध अपने आप में स्वतंत्र नहीं बल्कि राजनीति के क्या बोलते हैं, राजनीति को क्रियान्वित करने का एक साधन है। ठीक है, यानी युद्ध राजनीति का मात्र एक अंग होता है। मित्रों एक बार फिर से आपसे यही कहेंगे, एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दिया कीजिए। ठीक है, चलिए, युद्ध एवं राजनैतिक संबंधों पर सबसे व्यापक और वैज्ञानिक चर्चा क्लाजविट्ज ने की है। उन्होंने स्पष्टीकरण हेतु निम्न बिंदुओं का वर्णन किया है। जैसे पहले इन्होंने कहा है युद्ध राजनीति का साधन है। भाई सीधी सी बात है, राजनीति को क्रियान्वित करने का साधन है युद्ध। वैसे भी राजनीतिक उद्देश्यों को या लक्ष्यों को प्राप्त करने का अंतिम साधन जो है वो युद्ध ही है, ऐसा जो है आचार्य कौटिल्य ने भी कहा है। भाई साम दाम भेद के बाद अंत में दंड की नीति अपनाया जाता है किसी भी राजनीतिक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। ठीक है, और युद्ध राजनीति के कारण है। मित्रों हालांकि राज युद्ध जो है कई कारणों से होता है, व्यक्तिगत कारण भी हो सकते हैं, लेकिन जहां पर इतिहास में युद्ध होते हैं, इतिहास में राज्य की नीतियों को कार्यान्वित करने के लिए ही युद्ध होते हैं अधिकांश युद्ध। ये बात दूसरी है कि किसी के पास शक्ति ज्यादा हो गई तो शक्ति नहीं, शक्ति के नफा में किसी व्यक्तिगत साधन को पाने के लिए, व्यक्तिगत इच्छाओं की पूर्ति के लिए वो जो है युद्ध का सहारा लेता है। ठीक है, जैसे ये रामायण का युद्ध, इसमें कोई राजनीतिक हम नहीं कह सकते इसको। इसमें रावण ने केवल अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए, व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए उसने ये युद्ध की थोपा था राम पर। ठीक है, बाकी युद्ध वास्तव में अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए, अन्य क्षेत्रों पे, अन्य राज्यों पे अधिकार करने के लिए, अन्य राज्यों से अपनी बातों को मनवाने के लिए युद्ध होते रहे हैं। ठीक है, और युद्ध राजनीति का परिणाम होता है। युद्ध राजनीति का परिणाम है, सही बात है। राजनीति के कारण ही अधिकांश युद्ध हुए। जैसे हमने कहा ना, कुछ युद्धों को, व्यक्तिगत स्वार्थ वाले युद्धों को यदि निकाल दिया जाए तो ज़्यादातर युद्ध जो है राजनीतिक ही हैं। आगे उन्होंने कहा है युद्ध एवं राजनीति में निरंतरता पाई जाती है। सही बात है, जहां राजनीति है, राजनीतिक उद्देश्य को प्राप्त करना जरूरी है राष्ट्र के लिए। राष्ट्र को अपनी शक्ति बढ़ाना है, राष्ट्र को अपनी इच्छाओं, अपने लक्ष्यों की प्राप्ति करना है, अपनी ताकत को बढ़ाना है, दूसरे राज्यों से सुरक्षा करनी है। अंत में युद्ध ही उसका एक कारण होता है। मान सकते हैं दोनों में लगातार जो है, बिना उसके वो पूर्ण है, बिना राज युद्ध के राजनीति अपूर्ण है, बिना राजनीति के युद्ध।
ठीक है, युद्ध काल में भी राष्ट्रों के बीच राजनैतिक संबंध बने रह सकते हैं, बात तो सही है। जैसे भारत पाकिस्तान के बीच में दुश्मनी तो है, चार युद्ध जरूर हो चुके हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि दोनों के बीच में संबंध नहीं है। जो चीज़ें कोई चीज़ भारत से खरीदता है, कोई चीज़ भारत उससे खरीदता है। इसी तरह अमेरिका और सोवियत संघ के बीच आप देख लीजिए, भले तनाव है, तनाव व्याप्त है, लड़ाइयाँ होती रहती हैं, शीत युद्ध काल में भी एक दूसरे के साथ संबंध बने हुए थे। चाइना से भारत, भारत चाइना का प्रबल शत्रु है, लेकिन भारत के बाजार चाइना के सामानों से पटे हुए हैं। ठीक है, तो युद्ध अपने स्थान पे दूसरी चीज है, लेकिन संबंध जो है दूसरी चीज है, राजनैतिक हो सकते हैं, आर्थिक हो सकते हैं, व्यापारिक हो सकते हैं, वो हो सकते हैं। ठीक है, अगला है युद्ध राज की नीति को कार्यान्वित करने का अंतिम साधन है, इसमें कोई नई चीज नहीं है। युद्ध राजनीति का एक अंग मात्र है, ये भी कोई दिक्कत नहीं है। और राजनीति युद्ध ये भी माना जाता है कि राजनीति एक ऐसा गर्भाशय है जिससे युद्ध पलता रहता है, अर्थात युद्ध का जन्म होता है राजनीति नामक राजनीति के गर्भाशय से। ठीक है, और वहीं से उसका जन्म भी होता है। अब देखिए यहाँ पर क्लाजविट्ज़ के विचार से राजनीति युद्ध संचालकों के अधीन होना चाहिए, अर्थात सेनापति को राजनीति को प्रभावित करना चाहिए। अब प्रश्न यह उठता है कि राजनीति को युद्ध का नियंत्रण करना चाहिए या नहीं, यानी जो राजनेता हो वही युद्ध के कमांडर भी हो, या जो राजनेता हो वही जो है युद्ध को, युद्ध की नीतियां भी नियंत्रित करें, या दोनों अलग-अलग होने चाहिए। ठीक है, इस पर दो विरोधी मत हैं। पहला नंबर है, देखिए जैसे कहा जाता है नीति निर्धारित करना और उसे कार्यान्वित करना एक ही व्यक्ति के हाथ में होना चाहिए। भाई दोनों कार्य एक भी एक ही व्यक्ति करे तो ज़्यादा अच्छा है, यानी युद्ध की नीति भी निर्धारित करे, कार्यान्वित भी करे, यानी लड़ाई भी स्वयं कमांडर वाला कार्य भी करे। इसका कारण इन्होंने क्या दिया है कि युद्ध के समय, युद्ध में समय का बहुत बड़ा महत्व होता है। बात तो सही है, इतिहास के हर युद्धों में हमने देखा है समय का बहुत बड़ा महत्व होता है, और युद्ध में क्षण मात्र की देरी भी विनाश का कारण बन सकती है। जबकि प्रजातांत्रिक राष्ट्रों में नीति पार्लियामेंट के सदस्य बनाते हैं, जिन्हें अनेक कमेटी उप कमेटी से होकर गुजरना पड़ता है, जिसके कारण अनावश्यक देर होती है। ठीक है, लेकिन ये भी तो है कि अगर एक ही व्यक्ति अगर युद्ध का निर्णय करेगा, दोनों युद्ध और राजनीति का निर्णय करेगा, तो उसके द्वारा एक दिमाग से कोई भी नीति अगर बनाई जाती है तो वो पूर्णतया परिपक्व नहीं होती, जब तक कि उसमें हर क्षेत्र के विशेषज्ञों का योगदान ना हो। ठीक है, इसीलिए इसको कहा जाता है अपरिपक्व नीति। जर्मनी की प्रारंभिक विजय एवं बाद में पतन, नेपोलियन का पतन आदि का कारण उनकी अपरिपक्व नीतियां ही थी। अर्थात जल्दी से जल्दी नीतियां बनाते थे, लेकिन वो नीतियां तुरंत के लिए तो लाभदायक होती थी, लेकिन आने वाले समय के लिए वो नुकसानदायक होती रही है। ठीक है, दूसरा जो है, युद्ध युद्ध नीति निर्धारित करना राजनीतिज्ञों का कार्य है और उसे कार्यान्वित करना जनरलों का कार्य है। कहने का मतलब युद्ध की नीति निर्धारित करना राजनीतिज्ञों का कार्य है और उसके बाद कार्यान्वित करना जनरलों का कार्य है। भाई राजनीतिज्ञ हर क्षेत्र के विशेषज्ञ जब इकट्ठे होंगे तो कोई अच्छी सी युद्ध नीति बनाएंगे कि युद्ध लड़ने की क्षमता है भी या नहीं। भाई जिसे हम लोग एक प्रकार से देखा जाए, जिसे लिडिल हार्ट ने महान नीति, महान क्या बोलते हैं, महान स्ट्रैटेजी कहा है। महान स्ट्रैटेजी के अंदर क्या होता है कि हर क्षेत्र के विशेषज्ञों को इकट्ठा करके अगर कोई नीति बनाई जाती है तो ये माना जाता है कि ये नीति जो है अच्छी बनी होगी, उस पर भरोसा भी किया जा सकता है। ठीक है, यानी अकेला व्यक्ति जो है या परिपक्व नीति बनाएगा, अकेला अकेले व्यक्ति की एक निश्चित क्षमता होती है, कुछ बुद्धि होगी, उसी के अनुसार नीति बनाएगा। लेकिन जब वो उसमें राजनैतिक, मनोवैज्ञानिक, आर्थिक, विदेश विदेश नीति, रक्षा मंत्रालय, तीनों सेनाओं के अध्यक्ष या और भी जो जरूरत के लोग हैं, जरूरत के जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं, सबको इकट्ठा करके अगर नीति निर्धारित की जाएगी तो उससे जो नीति बनेगी वो वास्तव में विजय को देने वाली होगी। क्योंकि जब क्षमता ही नहीं होगी कि युद्ध लड़ने की क्षमता नहीं होगी तो कोई नीति युद्ध की बनेगी ही नहीं। और उसके बाद अगर कोई युद्ध नीति बनती है तो वास्तव में वो नीति परिपक्व होगी और उसमें जो है विजय प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, चलिए, ये कहने का मतलब युद्ध नीति निर्धारित करना राजनीतिज्ञों का कार्य है, जो दूसरा विचार है उसे कार्यान्वित करना जनरलों का कार्य है। परिपक्व नीति होगी जिसे कई विशेषज्ञों एवं विचारकों के विचारों के तालमेल पर आधारित नीति परिपक्व नीति होती है, आधारित बनाई जाए। और इसकी सफलता हेतु राजनीतिज्ञों का सैनिक शक्ति से परिचित होना चाहिए। इसके लिए अनुभवी सैनिकों, जनरलों और विशेषज्ञों को सलाहकार या राजनेताओं के रूप में होना चाहिए। अब देखिए इसका जो निष्कर्ष निकलता है दोनों का, <clears throat> ये बात तो सही है कि प्रजातांत्रिक राज्य में पूर्ण युद्ध की असीमित आवश्यकताओं के युग में यह संभव नहीं है कि युद्ध की नीति बनाना और उसे कार्यान्वित करना एक ही व्यक्ति कर सकता है। ये बात तो सही है कि युद्ध की नीति बनाना राजनीतिज्ञों का कार्य है और उसे कार्यान्वित करना जनरलों का कार्य है, लेकिन जनरलों के कार्य में राजनीतिज्ञों को अनावश्यक हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। कहने का मतलब जनरलों को कोई अगर आदेश दिया जाए तो सिर्फ ये कहा जाए कि आपको युद्ध करना है, लेकिन अब युद्ध किस तरह करना है ये राजनीतिज्ञों का कार्य नहीं है कि वो जनरलों को ये चीज बताएं। ठीक है, चलिए, तो इसमें दो ही चीज निष्कर्ष सामने आते हैं भाई। प्रजातांत्रिक राज्य में जहां पर आज के समय में देखा जाए वैज्ञानिक युग है, तो आज के समय में कोई जरूर एक व्यक्ति अकेला जो है ना तो पूरी युद्ध की तैयारी कर सकता है, ना ही तीनों सेनाओं की व्यवस्था कर सकता है। इसके लिए अलग अलग मंत्रालय बनाए गए हैं, वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अकेला व्यक्ति ये सारे दायित्व को निभा नहीं सकता।
लेकिन यह भी सही है कि राजनीतिज्ञ अपना कार्य करें, जनरल अपना कार्य करें। ठीक है, आगे देखते हैं आक्रामक एवं प्रतिरक्षात्मक युद्ध पर क्लाजविट्ज़ के विचार। अब इसमें देखते हैं क्लाजविट्ज़ ने आन वार में प्रतिरक्षात्मक युद्ध को श्रेष्ठ माना है। अब प्रतिरक्षात्मक का मतलब वही है रक्षात्मक युद्ध, लेकिन एक तरफ से प्रतिरक्षात्मक युद्ध भी कहता है और पूर्ण विनाश को समर्थन भी देता है और एक प्रकार से हिंसात्मक कार्य को भी समर्थन देता है। तो प्रतिरक्षात्मक युद्ध को अगर इन्होंने श्रेष्ठ माना है, भाई अपने आप को सुरक्षित रखकर युद्ध कीजिए, पहले सुरक्षा फिर युद्ध। ठीक है, चलिए अगला है प्रतिरक्षात्मक युद्ध नीति को अपनाकर एक कमजोर राष्ट्र भी प्रतिभाशाली राष्ट्र को परा-, पराजित कर सकता है। बात तो सही है कि अगर हम सुरक्षात्मक युद्ध नीति अपनाते हैं तो ये हो सकता है कि हम विजय ना प्राप्त कर सके, लेकिन ये संभव है कि आप पराजित भी नहीं होंगे। ठीक है, जैसे गुरिल्ला युद्ध में क्या किया जाता है, छोटी सी सेना होती है लेकिन वो सुरक्षा को ज़्यादा महत्व देती है, बाकी धीरे धीरे दीमक की तरह लगकर उसको पराजित करने का प्रयास करती है और अंत में दीमक की तरह चाट जाती है पूरी सेना को। ठीक है, समान सैन्य शक्ति होने की स्थिति में प्रतिरक्षात्मक युद्ध नीति को अपनाना चाहिए, यानी अपनी नीति अगर अपनी ताकत कमजोर है या बराबर है तो रक्षात्मक युद्ध अपनाना चाहिए, आक्रामक मत अपनाइए, क्योंकि आक्रामक में युद्ध में विजय की गारंटी 50% ही होगी, क्योंकि दोनों की ताकत बराबर है। यदि शत्रु कमजोर हो तो उसे आक्रामक नीति से पराजित करना चाहिए। बात तो सही है, शत्रु अगर हमारा कमजोर है तो आक्रमण सीधे करिए और पराजित करिए। प्रतिरक्षात्मक युद्ध से सेना को क्या लाभ मिलता है आप ये भी देख सकते हैं। भौगोलिक स्थिति वाला लाभ मिलेगा, शत्रु की घेरेबंदी करने में सफलता मिलेगी, आपूर्ति व्यवस्था की सुरक्षा होगी, जलवायु का भी लाभ मिलेगा, राष्ट्र का जनमत अपने पक्ष में होता है, विश्व जनमत अपने पक्ष में होता है एवं विश्व की सहानुभूति मिलती है अगर आप सुरक्षात्मक युद्ध लड़ते हैं तो। सुरक्षात्मक युद्ध लड़ने वाला एक प्रकार से बेचारा की स्थिति हो जाती है ना, बेचारा बताइए अपने को बचा के लड़ रहा है, और डायरेक्ट अगर आक्रमण करेंगे तो सीधी सी बात है कि आप आक्रांता बन जाएंगे और विश्व की सहानुभूति आपके साथ बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि उस समय आप एक आक्रमणकारी होंगे और ऐसी स्थिति में आपके साथ कोई सहानुभूति नहीं होगी किसी भी राष्ट्र की, किसी भी जनमत की। ठीक है, आक्रामक नीति अपनाने वाले शत्रु को उपरोक्त लाभ प्राप्त नहीं होते, क्योंकि आप आक्रामक नीति अगर कारण आप किसी को मार रहे हैं तो मारने वाला अगर दिख रहा है तो सीधी सी बात है यह माना जाएगा कि देखिए मारने वाला ही दोषी है। ठीक है, चलिए अगला आगे हम लोग पढ़ेंगे इसमें स्ट्रैटेजिक एवं समरतांत्रिक विचार। देखिए क्लाजविट्ज़ ने कहा है उद्देश्य की प्राप्ति है तो संग्राम करना स्ट्रैटेजी है, संग्राम में सैन्य शक्ति का प्रयोग समरतंत्र है। स्ट्रैटेजी के तीन लक्ष्य होते हैं, इसमें जो है शत्रु की सैन्य शक्ति को नष्ट करके विजय प्राप्त करना और शत्रु की शक्ति के भौतिक तथा अन्य साधनों पर अधिकार करना।
तीसरा नंबर है जनमत को अपने पक्ष में करना। अब इसमें देखिए स्ट्रैटेजिक और समरतांत्रिक विचार का अध्ययन हम अलग अलग करते हैं। तो इसमें देखिए पहले पढ़ेंगे स्ट्रैटेजिक विचार। स्ट्रैटेजिक विचार ये है क्लाजविट्ज़ का कि शत्रु पर असंपूर्ण शक्ति से आक्रमण करना चाहिए। दूसरा है अपनी शक्ति का संकेंद्रण शत्रु के दुर्बल पक्ष पर करना तथा अन्य स्थानों पर भी उसे उलझाए रखना, अर्थात अन्य स्थानों पर उलझाकर शत्रु को केंद्रित होने से बचाना है और शत्रु के कमजोर बिंदुओं पर अपनी पूरी ताकत से आक्रमण करना है। ठीक है, अर्थात सब उलझे रहे एक दूसरे में, एक वो इकट्ठे ना हो पाए शत्रु, और उनको वहाँ उलझाकर उनको हराने की हराने की चेष्टा आपको नहीं करना है, केवल उलझाए रखना है। उनको लगेगा कि आक्रमण हो सकता है और अपनी ताकत पूरा किसी शत्रु के दुर्बल पक्ष पे करके उसको समाप्त, यानी दुर्बल पक्षों पर समाप्त करते जाइए, करते जाइए और पूरी ताकत से आक्रमण करते जाइए। ठीक है, अगला है आक्रमण करने में नष्ट नहीं, समय नष्ट नहीं करना चाहिए। समय का महत्व तो वैसे भी होता है, आप लोग जानते ही हैं। शत्रु को आश्चर्यचकित करने का प्रयास करना चाहिए। युद्ध में सफलता मिलने पर संपूर्ण शक्ति से शत्रु का पीछा करना चाहिए। युद्ध अभियान काल में नए सैन्य दल का गठन एवं पृष्ठ भाग में आरक्षी दल सदा तैयार रखना चाहिए। बात तो सही है, अगर युद्ध अभियान काल चल रहा है तो लगातार सैनिकों की भर्ती होनी चाहिए और लड़ाई के जस्ट पीछे हमारे रिजर्व सैनिक भी होना चाहिए। ठीक है, घेरेबंदी के स्थान पर संकेंद्रित आक्रमण करना चाहिए। बात तो सही है, अगर सीधी सी बात है, अगर समय व्यस्त, समय आप व्यस्त नहीं व्यस्त नहीं करना चाहते, नष्ट नहीं करना चाहते और चाहते हैं कि कम खर्च में अगर शत्रु को हम हरा दें, तो उनके किलों की घेरेबंदी नहीं, सीधे आक्रमण, मैदानी युद्धों में उनको आक्रामक युद्ध से पराजित कीजिए। ठीक है, अधिक खर्च आपका बच जाएगा। पर्वतीय युद्ध में विजय कनिष्ठ सैन्य अधिकारियों की कुशलता एवं सैनिकों के मनोबल पर निर्भर करता है। कनिष्ठ का मतलब होता है मित्रों छोटे, यानी छोटे कमांडर जो लड़ाई के मैदान में जाते हैं। ठीक है, क्योंकि ये पर्वतीय युद्ध है तो पर्वतीय युद्ध में तो वैसे भी आप देखेंगे इधर ऊंच खाल चढ़ाई उतार पे आपको जाना ही है, तो जितनी कुशलता वहाँ पे रहेगी उतना ही अच्छा होगा। अब आप देख सकते हैं चाइना भारत चीन के युद्ध में, अब भारत के पास पर्वतीय डिवीजन तो थी नहीं, और जिसके कारण भारतीय सैनिक पराजित हो गए, क्योंकि वो अधिक ट्रेंड पर्वत पे लड़ने के लिए नहीं थे। फिर दूसरे कारण उसमें यह भी था कि भारतीय सैनिकों को नीचे से ऊपर चढ़ना था। अब वही देखिए, उसी गलती को सुधार कर भारतीयों ने अपनी पर्वतीय डिवीजन को इस तरह मजबूत कर दिया अपनी थल सेना को पर्वतीय युद्ध कला में कि कारगिल में ऊंचे बैठे चोटी पर भी जो है हमारे जवान उन सबको खदेड़ के भगा दिए।
दुनिया भारतीय शक्ति का लोहा मान गई कारगिल के युद्ध में, जो कि दुनिया मानती थी कि बताइए इतनी ऊंचे पर, इतनी ऊंचाइयों पर आतंकवादी बैठे हैं, अब भारत के लिए संभव नहीं है कि भारत अपने उन चोटियों पर पुनः अधिकार कर पाएगा। लेकिन यह भारतीय जवानों की देन थी, जिसे हम कई बार आपको बता चुके हैं कि कम संसाधनों में भी उत्तम कार्य करने की अगर क्षमता है तो वो भारतीय जवानों में है।